ये देखिए, अंकित भाई ने कस्टमर की डिमांड पर जो है अभी बेल ली है और आगे जैसा आप देख रहे हैं, गर्मी के कपड़े की डिमांड शुरू हो चुकी है मार्केट में और गर्मी के कपड़े की अच्छे से तसल्ली और जानकारी के लिए भाई ने बेल ली है। ये देखिए भाई इसका रेट बताएँगे, क्या रेट की आपको ये बेल पड़ी है? भाई साहब कुछ बताएँगे आप इस बेल के बारे में?
ये तीन सौ नब्बे रुपये के जी के हिसाब से पड़ी है बिल। कस्टमर ये siffon top ladies chiffon top हाँ जी।
क्या माल है इसके अंदर? chiffon top. अच्छा ये कहाँ कहाँ का है, कौन से देश का है?
ये हैदराबाद जाएगा।
नहीं, कौन से देश का माल है ये?
ये कोरिया का है।
अच्छा कोरिया का माल है और ये हैदराबाद जाएगा।
हाँ कोरिया का एस जे का कंपनी का माल है।
कितनी बेल की डिमांड है कस्टमर की आगे?
कस्टमर की अभी ये बोल रहे हैं कस्टमर की एक बार एक बार मेरे को एक बेल चेक करनी है उसके बाद सात आठ बेल का ऑर्डर है उनका।
सात आठ बेल का जो है ऑर्डर है और भाई अंकित उस ऑर्डर को पूरा करने के लिए पहले एक बेल को अपने रिस्क पर तोड़ेंगे। अगर इसके अंदर माल जेन्युइन और अच्छा निकलता है कस्टमर को देने के लिए तो इस बेल को ही आठ बेल को आगे भेजा जाएगा, वरना ये बेल कैंसिल कर दी जाएगी।
ये मैंने आपको
हम किसी कंपनी का प्रमोशन नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। एस जे सन बाउंड की जो है मेड इन कोरिया की जो बेल है, इसको हम अभी ओपन करेंगे।
ए ग्रेड की।
ये देखिए बेल ओपन हो चुकी है, ये तारे कट चुकी हैं और अभी इन तारों को हटाया जाएगा। ये देखिए सिफोन के जो है गर्मियों के ये आइटम हैं, टॉप हैं, लेडीज टॉप। तीन सौ नब्बे रुपये किलो का इनका जो है प्राइस पड़ा है। आपको बता दें कि ये हैदराबाद के लिए माल जाएगा। अभी ये माल तैयार होगा यहाँ पर। अंकित भाई इसको तैयार करवाएँगे अभी। प्रेस करवा कर इसमें टैग लगाए जाएँगे और पॉलिथीन में पैक किया जाएगा माल। ये देखिए हैदराबाद से जो कस्टमर है उन्होंने सिर्फ कॉल पर डील की है। हैदराबाद से कॉल करके भाई ने आठ बेल का पैसा जो है एडवांस में भेज दिया है। और ये जो बेल है ये अंकित भाई ने अपने रिस्क पर तोड़ी है कि अगर ये बेल ख़राब निकल जाती है तो इस बेल को हम वहाँ पर आगे नहीं भेजेंगे। ये देखिए इस प्रकार के इनके अंदर टॉप निकल रहे हैं जो जो कि हैदराबाद की मार्केट में धूम मचा देंगे। और हैदराबाद की मार्केट क्या किसी भी मार्केट में ये ये धूम मचा सकते हैं।
नागपुर के लिए भी इसकी रिक्वायरमेंट है।
इस प्रकार के टॉप जो देखिए गर्मियों के लिए बहुत ही शानदार टॉप हैं।
नागपुर के लिए भी कई कस्टमर की रिक्वायरमेंट है। वो कह रहे हैं पहले अपने रिस्क पे इसको तोड़ के दिखाओ तब मैं लूँगा।
और ये बेल तोड़ने पर ही और इस वीडियो के बिहाव पर ही नागपुर में भी कई बेल की डिमांड है जो कि ये वीडियो के माध्यम से वो खरीदेंगे अभी।
इसी प्रकार अंकित भाई ने बहुत सी बेलों को तोड़ा है मार्केट में और कस्टमर के सामने रूबरू कराया है कंपनियों को कि कौन सी कंपनी किस प्रकार का माल जो है बेल में भेज रही है आज के समय में। क्योंकि कंपनियों का और बेलों का भी ऐसा है कि समय समय अनुसार वो माल को अच्छा और ख़राब भेजते रहते हैं। इसी कारण मार्केट में इस सीज़न में कौन सी बेल में अच्छा माल आ रहा है, किसमें क्या निकल रहा है, उसकी जानकारी के लिए हमें भी बेल को ओपन करना पड़ता है। काफ़ी सारी अलग अलग कंपनियों की इंडिविजुअल बेल को हम ओपन करते हैं कस्टमर के लिए, दिखाते हैं उनको कि इस प्रकार का जो है इसमें माल निकल रहा है बेल में, और उसके बिहाफ पर ही फिर कस्टमर माल मंगवाता है।
सारा कलरफुल माल है।
ये देखिए सारा ही माल जो है गर्मियों का बेहतरीन माल है। आप अंकित भाई पर भरोसा कर सकते हैं पूरा, क्योंकि जो ये काम करते हैं बड़ा ही ईमानदारी से काम करते हैं और ईमानदारी के लिए ही जाने जाते हैं। कस्टमर के साथ जो है कभी गलत ना हो उसका ये बड़ा ध्यान रखते हैं। देखिए किस प्रकार के बिल्कुल ही पतले टॉप जो है ये गर्मी गर्मियों के लिए बहुत ही शानदार टॉप जो है इस बेल में निकले हैं और काबिल तारीफ़ है कि बेल तोड़ी है तो उसके अंदर माल बहुत अच्छा निकला।
सक्सेसफुल बेल सक्सेसफुल है।
कपड़ा लेन देन के मामले में अगर आप देश के किसी भी कोने में रहते हैं तो आप अंकित भाई पर विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि अंकित भाई का कहना है कि जो भी काम करता है उसका पैसा बड़ा ईमानदारी और खून पसीने की कमाई का होता है और हराम के पैसे की ज़रूरत अंकित भाई को नहीं है, क्योंकि अंकित भाई यहाँ तक ऐसे ही नहीं पहुँच गए। इन्होंने भी पहले छोटे से शुरू किया है, पहले छोटी दुकान से शुरू किया है। ये भी माल लेते थे, इनके साथ भी गड़बड़ धोखा घोटाला हो जाता था। तो वो दिन ये भूले नहीं है कि वो दिन कितना भारी दिन होता था जब बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस हज़ार लगाकर एक बेल खरीदते थे और उसमें माल ख़राब निकल जाता था। तो वो सब दिन देखने के बाद ही ये इस काम में आए हैं कि मैं खुद जाकर कस्टमर की डिमांड पर उनका कपड़ा खुद भेजा करूँगा और अच्छा माल उनके पास जाए, इसकी मैं पूरी कोशिश करूँगा ताकि और किसी के साथ मेरी तरह ना हो। इसलिए अंकित भाई ने आगे बढ़कर ये कार्य शुरू किया है कि जो भी मार्केट में बेल अच्छी आएगी उसको ही मैं खरीदूँगा और अपने गोदाम में लेकर आऊँगा, रखूँगा और कस्टमर को वो ही बेल मैं रिकमेंड करूँगा ख़रीदने के लिए।
वैसे हम ये नहीं बोलते कि सिर्फ पानीपत में, हर एक जगह पर, हर एक मार्केट में ईमानदार लोग भी हैं और बेईमान लोग भी हैं। तो ईमानदारी के साथ काम की नॉलेज होना भी बहुत ज़रूरी है, जो कि कपड़े के मामले में अगर बात की जाए, कपड़े के काम की नॉलेज लेते लेते कम से कम 12 से 15 20 साल तक लग जाते हैं, तब तक कपड़े की पूरी नॉलेज बंदा ले नहीं पाता। अभी अंकित भाई 2011 से इस काम में लगे हुए हैं लगातार। इनको लगभग आज 10-11 साल हो चले हैं, 10 10-12 साल हो चले हैं इस काम में। इन्होंने छोटे से शुरू किया है, सब तरह का काम इन्होंने देखा है, घाटा भी देखा है, नफ़ा भी देखा है, और उसी को मद्देनज़र रखते हुए दूसरे कस्टमर को देखते हैं कि कई तो हमारे पास ऐसे कस्टमर आते हैं जो बोलते हैं, भाई साहब हमने अपने जेवर गिरवी रख दिए हैं पानीपत से माल लेने के लिए और हम तो आप पे भरोसा करके आए हैं, हमें अच्छा माल दिला दीजिए ताकि हमारा मुनाफा हो सके। कई कस्टमर आते हैं कि हमारे पास सिर्फ दस हज़ार रुपये हैं, इससे ही हमारा काम चलवा दीजिए। तो हम किसी को नाराज़ करके नहीं भेजते, उसको हम खुला माल देते हैं और उसका काम भी चलवाते हैं। इसी प्रकार अंकित भाई ने कई छोटे छोटे दुकानदारों को बड़े दुकानदारों बना दिया है और बड़े व्यापारी बना दिया है। आज अंकित भाई से देश के अलग अलग कोनों में से लोग कपड़ा मंगवाते हैं, सिर्फ एक फ़ोन के विश्वास पर, एक चेहरे के विश्वास पर। और छोटे दुकानदारों को अंकित भाई ने व्यापार करना सिखाया है। जैसे बिहार में एक लड़की ने ऐसे ही विश्वास करके माल मंगवाया था और अंकित भाई ने उसको सलाह दी थी कि आप अपने छोटे दुकानदारों को आगे माल सप्लाई करें सिर्फ दस रुपये पाँच रुपये के मार्जिन पर। तो उस लड़की ने इसी प्रकार से दो काउंटर बांधे, फिर तीन, फिर चार, आज वो कम से कम पचास काउंटर पर काम करती है और बिहार में वो कपड़ा आगे सप्लाई करती है। इसी प्रकार देश के कई कोनों में अंकित भाई ने छोटे छोटे दुकानदारों को छोटे मार्जिन के स्केल पर चलाकर उनको एक बड़ा व्यापारी बना दिया है, जो कि पानीपत से डायरेक्ट अंकित भाई से माल मंगवाते हैं। एक फ़ोन कॉल पर ट्रांसपोर्ट के द्वारा डायरेक्ट तैयार माल उनके घर पहुंच जाता है और वो आगे दुकानदार, छोटे दुकानदारों को जो कि पानीपत नहीं आ सकते या जिनको यहाँ का नहीं पता है, उनको वो माल आगे सप्लाई करते हैं।
इस प्रकार अंकित भाई बल्क में काम करते हैं और ज़्यादा अपना मार्जिन कभी नहीं रखते। मिनिमम मार्जिन के साथ अंकित भाई काम करते हैं। अंकित भाई की एक सोच है कि मिनिमम मार्जिन में काम करूँगा, लेकिन इतने ज़्यादा कस्टमर अपने बनाऊँगा देश में कि मेरा डेली का मुनाफा लाखों में होगा, बेशक मैं थोड़ा पैसा कमाऊं। प्रत्येक कस्टमर पे से मैं दस रुपये, पाँच रुपये, एक रुपये, दो रुपये के ऊपर कपड़ा भेजूँगा, लेकिन मेरे कस्टमर बहुत ज़्यादा होंगे, जिससे मेरा मार्जिन भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसी प्रकार अपनी मेहनत में लगे रहते हैं, खुद अपने काम करते हैं और जिस कस्टमर का माल जाना होता है, लड़के माल सेलेक्ट कर देते हैं, उसके बाद भी अंकित भाई उस कपड़े में हाथ निकालते हैं, दोबारा से चेक करते हैं। अगर कोई कटा फटा उसमें आ जाए तो उसको निकालते हैं खुद। मैं साथ रहता हूँ, मैं देखता हूँ किस प्रकार पूरा दिन सवेरे मॉर्निंग में चार बजे उठ जाते हैं, अपनी जॉगिंग करने के बाद सीधा अपने गोदाम में, और उसके बाद पूरा दिन इसी प्रकार जैसे अभी लगे हुए हैं, इसी प्रकार एक एक कपड़े को देखते हैं, जांचते हैं, कपड़े की क्वालिटी को देखते हैं, बेल को तोड़ते हैं। डेली अंकित भाई डेली एक, दो या चार बेल डेली तोड़ते हैं सिर्फ चेक करने के लिए। और ये टूटी हुई बेल कभी रुकी नहीं आज तक, ये ऐसे ही बिक जाती है खुलने के बाद भी। सवेरे से शाम तक हाथ में कपड़ा रखते हैं, देखते हैं। कई बार तो दिन में खाना भी नहीं खाते, बोलते हैं कि मेरे कस्टमर को गलत माल ना चला जाए, बस इस चीज़ का मुझे ख्याल रहता है हमेशा। और प्रेस भी खुद अंकित भाई अपनी आँखों के सामने ही कराना पसंद करते हैं, नहीं तो लड़के को बिठाते हैं। अगर अपनी प्रेस पर काम ज़्यादा हो गया है, दूसरे की प्रेस पर भेजना है, तो लड़के को वहाँ पर बिठाते हैं। भले ही लड़के की एक दिन की दिहाड़ी अंकित भाई को अपनी जेब से ही भरनी पड़े, लेकिन पूरा दिन लड़का वहीं बैठा रहेगा ताकि कस्टमर का एक भी पीस उधर इधर उधर ना हो जाए।
ठीक है, ज़्यादा बड़ी हो गई वीडियो।